नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel online and offline Gyan में। दोस्तों, एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी DSSSB की तरफ से आप लोगों के लिए फिर से आ चुकी है। मैं बात कर रहा हूँ आईटीआई वाले बच्चों की। कौन कौन इसमें अप्लाई कर सकता है, कौन नहीं कर सकता, अभी आपको सारी जानकारी प्रोवाइड करूँगा। लेकिन यह नोटिफिकेशन समझाने से पहले आप सभी जानते हैं DSSSB का लगभग सात महीने पहले, छः महीने पहले एक और नौकरी का अपडेट आप लोगों के लिए आया था। मैं बात कर रहा हूँ DSSSB instructor की। उसमें वर्कशॉप अटेंडेंट वाली पोस्ट के लिए बड़ी मात्रा में बच्चों ने अप्लाई किया था। अभी उसकी कोई भी अपडेट नहीं है। अभी डिपार्टमेंट ने कोई भी एडमिट कार्ड की इन्फॉर्मेशन नहीं दिया है, एग्जाम कब होगा उसकी जानकारी नहीं है। तो जैसे ही उसकी अपडेट आएगी आप टेंशन मत लीजिए, मैं आपको अवेयर उसके बारे में कर दूंगा। अब हम आप लोगों को नोटिफिकेशन समझाते हैं, लेकिन सबसे पहले ऑफिशियल साइट आप लोगों को दिखा दूं, कहीं आप लोगों को ऐसा ना लगे कि किसी प्रकार की बोगस आप लोगों के सामने वैकेंसी है। तो ये Official Website है DSSSB की, ये आप देख सकते हैं। यहाँ से एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड हो रहा है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा, Telegram पर भी डाल दूंगा। ऑल ओवर इंडिया से आप लोग इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं। DSSSB की एक अच्छी बात यह है कि नोटिफिकेशन में सारी चीज़ें अच्छे तरीके से क्लियर करके चलते हैं, ठीक है। अदर स्टेट वाले जितने भी हैं यूआर से अप्लाई करना, बाकी जो दिल्ली के हैं एससी एसटी ओबीसी जो भी आपकी कैटेगरी है उसके बेस पे अप्लाई कर देना। अब इसका जो फॉर्म है वो आपका चालू हो रहा है इक्कीस तारीख से। आज I think उन्नीस तारीख आप लोगों की हो गई, हाँ उन्नीस तारीख हो गई आपका, परसों से ये फॉर्म चालू हो जाएगा। सारी जानकारी आप लोगों को जो समझा रहा हूँ वो समझिए, उसके बाद जो है आप लोगों को फॉर्म के माध्यम से जो इन्फॉर्मेशन आएगी वो शेयर कर दूंगा। यहाँ पर मल्टीपल पोस्ट आपको दिखेगी, फार्मासिस्ट है, टेक्निकल असिस्टेंट है, जूनियर रेडियो रेडियोग्राफी है, उसके बाद टेक्निकल असिस्टेंट ग्रुप फोर की वैकेंसी है, सब स्टेशन की वैकेंसी है, असिस्टेंट इलेक्ट्रिक फिटर। अब ये जो इलेक्ट्रिक फिटर देख रहे हो ना आप लोग, फिटर वाले बच्चे इसमें अप्लाई नहीं कर सकते। कहीं आप सोचो कि हम फिटर वाले घुस के इसमें अप्लाई करेंगे, दूसरी कैटेगरी है। एक चीज़ और, जिसकी आईटीआई नहीं है वो दसवीं बेस पे भी इसका फॉर्म फिल कर सकता है। किस पोस्ट के लिए अभी जो है अच्छे तरीके से हम लोग देखेंगे। रोड्समैन सिविल वाले बच्चों के लिए अच्छा मौका है, उनके लिए वैकेंसी आ रखी है। इलेक्ट्रिशियन वाले बच्चों के लिए अच्छा मौका है, उनके लिए वैकेंसी है। बुक बाइंडर की जो आईटीआई की ट्रेड है उनके लिए अच्छा मौका है। तो अभी जो है सारी जानकारी आपको प्रोवाइड करते हैं, एक एक करके आपको डिटेल समझाता हूँ सो that आप लोगों को क्लैरिटी मिल जाए। यहाँ पर साढ़े आठ सौ से ऊपर आप लोगों के लिए वैकेंसीज है और इक्कीस तारीख से फॉर्म चालू हो रहा है, आप लोग इसका फॉर्म डाल देना। यहाँ पर सबसे पहले फार्मासिस्ट की जो वैकेंसी है इस पर इतना हम लोग फोकस नहीं करते, आप लोगों को जानते ही हैं, तो जो जो रिलीवेंट पोस्ट है उस पर आप लोगों का फोकस मैं यहाँ पर करवाऊँगा। यहाँ पर जो ये जो है आप लोगों की जूनियर आप लोगों का रेडियोथेरेपी, ये भी थोड़ी डिफरेंट है, हमारे आईटीआई और टेंथ क्लास के जो बच्चे हैं उनसे रिलेटेड नहीं है, तो जो रिलीवेंट है उसी पे बात करेंगे। आगे बढ़ते हैं, आगे जो है सब स्टेशन अटेंडेंट, दिल्ली में एक जो है आप लोगों का ट्रांसको लिमिटेड चलता है, वहाँ पर आप लोगों को जो है इलेक्ट्रिशियन वाले बच्चों को ये लोग पोस्टिंग देंगे। नब्बे पोस्ट है, एक साल का एक्सपीरियंस मांग लिया इलेक्ट्रिशियन में, अदरवाइज इलेक्ट्रिशियन वाले बच्चे बड़ी मात्रा में इसका फॉर्म डालते। अब भाई कोई यह सोच रहा है कि आप लोग फर्जी एक्सपीरियंस का सर्टिफिकेट लगा के DSSSB में फॉर्म फिल कर दोगे, आप लोगों को डीवी के टाइम पर पता चल जाएगा कि फर्जी सर्टिफिकेट का क्या होता है। ठीक है, ज़्यादा मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है इसके बारे में। तो अगर आपके पास रिलीवेंट कोई सर्टिफिकेट है, चाहे वो किसी कंपनी का हो, आपके पास प्रॉपर सैलरी स्लिप्स है, क्योंकि डीवी के टाइम पे आपसे सब चीज़ मांगी जाएगी। अगर फॉर्म फिल करते टाइम कोई डॉक्यूमेंट अटैच कर रहे हो एक्सपीरियंस का, वो ठीक है, लेकिन जब डीवी होगा वहाँ पर आप लोग फंस जाओगे, तो प्रॉपर आपके पास रिलीवेंट चीज़ें होने चाहिए। यहाँ पर जो मांगा है दसवीं पास मांगा है। अब सेकंड जो पॉइंट है वो है आप लोगों का एनटीसी यानी नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट। मैंने आपको उस दिन बताया था एनटीसी में दोनों चीज़ें आती है, एससीवीटी भी एनसीवीटी, तो दोनों कैटेगरी के बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन एक कंडीशन है, 2018 के बाद जितने भी आईटीआई वाले बच्चे थे उन सबको एनटीसी के अंदर डाल दिया था, चाहे वो एससीवीटी हो एनसीवीटी तो ऑलरेडी एनटीसी के अंदर होते हैं। लेकिन अगर आप लोगों के सर्टिफिकेट पे एनटीसी नहीं लिखा, नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट नहीं लिखा, तो प्लीज़ अप्लाई मत करना। फॉर्म आप लोगों का एक्सेप्ट हो जाएगा, एग्जाम हो जाएगा, लेकिन डीवी के टाइम बाहर कर दिए जाओगे। वन ईयर का एक्सपीरियंस इन्होंने मांगा है। अब ऐसा नहीं बोला इन्होंने रिलीवेंट फील्ड में होना चाहिए। अगर आपके पास किसी कंपनी का एक्सपीरियंस है, हाँ ऐसा नहीं होना चाहिए कि कोई बैकएंड का वर्क है, कंप्यूटर का वर्क है, वो एक्सपीरियंस नहीं चलेगा। आप लोगों का आपकी आईटीआई से रिलेटेड जो आपके पास एक्सपीरियंस है वो आपका काम करेगा। एक चीज़ और, अगर आपके पास अप्रेंटिस है एक साल की तो वो नहीं लगा सकते, अप्रेंटिस ट्रेनिंग होती है। आप लोग जो है कहीं सोच के कि हम जो है अप्रेंटिस लगा के इसका फॉर्म डाल देंगे, रिजेक्ट हो जाएगा फॉर्म। फॉर्म अगर एक्सेप्ट भी हो गया तो डीवी के टाइम बाहर हो जाओगे। उसके बाद DSSSB का पे लेवल बहुत अच्छा होता है, आप लोगों के सामने है। ग्रेड पे 2800 ग्रेड पे के हिसाब से, तो आप समझिए कि आपकी सैलरी किस लेवल पे पहुंच जाएगी। और DSSSB में इंस्ट्रक्टर की वैकेंसी थी, आप लोग उसके बारे में भी जानते हैं किस तरीके का सैलरी स्ट्रक्चर यहाँ पर रहता है। उसके बाद इलेक्ट्रिक फिटर की जो वैकेंसी है, फिटर वाले बच्चे इसमें नहीं अप्लाई करेंगे। कौन अप्लाई करेंगे सुनिए, डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, जो इलेक्ट्रिशियन का काम होता है ना उसमें इलेक्ट्रिक फिटिंग भी होती है, तो वो कैटेगरी है, ये फिटर वाले बच्चे नहीं है। कोई आपको बेवकूफ़ बना रहा है कि फिटर वाले अप्लाई करेंगे तो प्लीज़ बी अवेयर उसके बारे में। डिप्लोमा चाहिए आप लोग को इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में, वन ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए। अब देखो बहुत सारे बच्चे ऐसे भी होंगे जिन्होंने डिप्लोमा भी किया है, आपने आईटीआई भी किया है और एक्सपीरियंस भी है, तो आप इसके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। ऊपर जो पोस्ट दे रखी है उसके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अलग अलग आपको फ़ी पे करने पड़ेगी। दूसरा जो पॉइंट है इसका वो है कि ITI in electrical duly recognise by government trade, दो साल का आपके पास आईटीआई भी होना चाहिए। और हाई टेंशन और लो टेंशन का आप लोगों के पास जो है यहाँ पर जो क्राइटेरिया मेंशनड है वो होना चाहिए। ऊपर वाली पोस्ट के लिए जो ऊपर दे रखी है ये वाली, इसमें किसी भी प्रकार का हाई टेंशन या लो टेंशन का क्राइटेरिया इन्होंने नहीं मांगा है। उसके बाद जूनियर डिस्ट्रिक्ट स्टाफ ऑफिसर की बात करें तो इसमें मैट्रिकुलेशन मांगा है और आप लोगों के पास successfully completion of training in civil instructor course, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर जो है आप लोगों का जो रिलीवेंट चीज़ें लग रही है वो मैं देख रहा हूँ। ड्रोट्समैन, अब देखो ड्रोट्समैन में इन्होंने प्रॉपरली मेंशन नहीं किया कि सिविल चाहिए या फिर जो है आप लोगों को मैकेनिकल चाहिए, लेकिन नीचे वाली जो पोस्ट है उसमें इन्होंने सब कुछ मेंशन कर रखा है, उसमें दिखा दूंगा। एज़ पर मैं एक्सपीरियंस इसमें सिविल वाले बच्चे अप्लाई कर पाएंगे। बाकी यहाँ पर देखो मैट्रिकुलेशन आपको चाहिए यानी दसवीं पास चाहिए, डिप्लोमा सर्टिफिकेट चाहिए ड्रोट्समैन कोर्स में। ड्रोट्समैन में मैकेनिकल या सिविल कौन सा चाहिए, DSSSB के थ्रू जो वैकेंसी निकलती है उसमें सिविल की जो डिमांड है वो ज़्यादा होती है, तो एज़ पर मैं एक्सपीरियंस सिविल वाले बच्चों की यहाँ पर रिक्वायरमेंट है। लेकिन आप अपनी नीचे वाली पोस्ट के लिए अप्लाई करना, वहाँ पर सिविल का क्राइटेरिया आप लोगों को दिख जाएगा। एज भी साथ साथ देखते रहिए जो आप लोगों को दे रखी है। DSSSB के नोटिफिकेशन में एवरीथिंग आप लोगों को प्रॉपर तरीके से दे रखी है, सिलेबस भी आपको नीचे देखने को मिल जाएगा। उसके बाद ये वायरलेस ऑपरेटर की है, जो रिलीवेंट है उस पर मैं फोकस कर रहा हूँ। ये मास्टर डिग्री की है। उसके बाद degree in science from a recognise university, इस पर इससे भी आगे बढ़ते हैं। जो ज़्यादा रिलीवेंट है ना, जिसके लिए आप लोग अप्लाई करेंगे वो देखते हैं। अब ये वाली जो है ये देखिए आप, ट्वेल्थ क्लास पास आप लोगों को होना है साइंस स्ट्रीम से। अब ये नहीं बोला पीसीएम चाहिए या पीसीबी चाहिए, साइंस होने चाहिए, लेकिन साथ में थ्री इयर्स का एक्सपीरियंस मांगा है। अगर ये नहीं है तो degree in science from a recognise university आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। एज साथ साथ देखते रहना। उसके बाद अगर बात करें, ये ग्रेजुएशन लेवल की है। आगे बढ़ते हैं, डिपार्टमेंट ऑफ दिल्ली आर्काइव्स, ये जो है ये थोड़ी डिफरेंट है। उसके बाद जीरोक्स ऑपरेटर, जेरोक्स ऑपरेटर में सिर्फ ट्वेल्थ पास मांगा। देखो ट्वेल्थ पास के बेस पे आप इसका फॉर्म डाल सकते हैं। एक vacancy I think UR category में दे रखी है, ये आप देख सकते हैं, यूआर से इसमें अप्लाई कर सकते हैं ट्वेल्थ बेस पे। उसके बाद जूनियर लाइब्रेरियन में ट्वेल्थ पास चाहिए, लेकिन लाइब्रेरी का कोर्स मांग लिया इसमें, सो आप लोग जो है इसे एक बार देख लेना, अगर आपके पास है तो you can apply. उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं, ये जो है बुक बाइंडर, बुक बाइंडर की जो पोस्ट है ये आप देखो, डिपार्टमेंट ऑफ दिल्ली जो आर्काइव्स है उसमें आप लोग को मिलेगी। इसमें आईटीआई मांगा है, सिंपल आईटीआई देखो आप। बुक बाइंडर वाले बच्चों की वैसी वैकेंसी नहीं आती, आपके लिए आई है तो प्लीज़ बी अवेयर, आप लोग फॉर्म फिल करना। आईटीआई आप लोगों का जो है बुक बाइंडर में होने चाहिए। और दो यहाँ पर पोस्ट है आप लोगों के लिए यूआर कैटेगरी में। एज आप लोग देख लीजिए अट्ठारह से सत्ताईस साल है, अट्ठारह हज़ार से छप्पन हज़ार के बीच का आपका क्राइटेरिया, ग्रेड पे थोड़ा कम है इसका, ये आप देख लीजिए। उसके बाद लाइब्रेरी अटेंडेंट है, ये मैट्रिकुलेशन चाहिए और सर्टिफिकेट चाहिए लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशनल साइंस में।
उसके बाद नर्स ग्रेड की वैकेंसी है, आगे बढ़ते हैं जो रिलीवेंट है। ये म्यूनिसिपल जो इनका डिपार्टमेंट है स्पेशल एजुकेशन टीचर की, ये बीएड से रिलेटेड है, so will not focus on this. उसके बाद ये आर्किटेक्चरल से रिलेटेड है और साइकोथेरेपिस्ट की जो वैकेंसी है ये म्यूनिसिपल काउंसिल की वैकेंसी है, डिग्री डिप्लोमा की है। जो जो रिलीवेंट है उस पर फोकस करूँगा। ये बीएससी की है। उसके बाद ये वाली देखो आप, ये दसवीं पास मांगा है और डिप्लोमा मांगा है इन्होंने रेडियोग्राफी में वन ईयर के एक्सपीरियंस के साथ, ठीक है। ये क्राइटेरिया इसका है। एज आप लोग साथ साथ देखते रहना, पे स्केल भी देखते रहना। उसके बाद आगे जो रिलीवेंट है देखते हैं अगर जो मिलता है, आ, ये वाला, ये भी I think आप लोग अप्लाई कर लोगे। जो कंप्यूटर लैब IT assistant की वैकेंसी है, आपको सीनियर स्कूल सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, यानी बारहवीं पास होना चाहिए। ए लेवल का डोएक का आप लोगों के पास सर्टिफिकेट है और साथ में आप लोगों का should possess a speed of not less than eight thousand key depressions per hours, तो ये आपके पास होना चाहिए। उसके बाद इसका भी ग्रेड पे अट्ठाईस सौ है। उसके बाद हमारे पास है ये ऑपरेटर थिएटर असिस्टेंट है, आगे बढ़ते हैं, इसमें एक्सपीरियंस मांगा है ऑपरेटर थिएटर का। उसके बाद ये रही, देखो भाई एक और पोस्ट है, तीन वैकेंसी है यूआर में। यहाँ पर डेंटल हाइजीनिस्ट की वैकेंसी है और इसमें क्या मांगा है, मैट्रिकुलेशन इन दसवीं pass, equivalent from a recognise board और science and registered dental hygienist आप लोगों को होना है, तब जाके आप लोग अप्लाई कर पाओगे। उसके बाद <coughs> OT assistant for veterinary hospital, इसमें दसवीं पास मांगा है और वन ईयर का एक्सपीरियंस आप लोगों के पास ऑपरेशन थिएटर का ऑफ गवर्नमेंट हॉस्पिटल का होना चाहिए, तब अप्लाई कर पाएंगे। अदरवाइज आपके पास ये नहीं है तो इसके बेस पे अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, ये वाली जो वैकेंसी है इसमें भी एक्सपीरियंस मांगा है, एक वैकेंसी है। आगे बढ़ते हैं, जो मुझे लग रहा है कि बहुत रिलीवेंट है उसके बारे में आप लोगों से ज़रूर बात करूंगा मैं, जिसके लिए बच्चे ज़्यादा अप्लाई कर पाएंगे, ये वाली, ठीक है। अब देखो फोरमैन की वैकेंसी है, दो पोस्ट है। डोट्समैन सिविल वाले बच्चे दसवीं पास करके अगर आपने आईटीआई कंप्लीट किया है डोट्समैन सिविल में एनसीवीटी से तो आप अप्लाई कर सकते हैं, एससीवीटी से भी कर सकते हैं, लेकिन आपके सर्टिफिकेट पे एनटीसी लिखा होना चाहिए, आपका सर्टिफिकेट एनटीसी से रिकॉग्नाइज होना चाहिए, आप लोग अप्लाई कर पाएंगे। अब यहाँ पर जो नेक्स्ट वैकेंसी है भैया वो है लेबोरेटरी अटेंडेंट। लेबोरेटरी अटेंडेंट का ग्रेड पे चौबीस सौ है, इतना कम नहीं है, आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पर जो है आप लोगों के लिए सिंपल दसवीं पास आप लोगों के लिए मांगा है, अट्ठारह वैकेंसी है आप लोगों के सामने है। एक साल का एक्सपीरियंस जो है कंपलसरी नहीं है लेबोरेटरी अटेंडेंट में, है तो अच्छी बात है, नहीं है तो भी अप्लाई कर सकते हैं सिंपल दसवीं के बेस पे। एज अठारह से सत्ताईस साल है, सिलेबस आप लोगों को नीचे देखने को मिल जाएगा। उसके बाद ये एक्सपीरियंस से रिलेटेड है। उसके बाद केमिस्ट्री की वैकेंसी है, जो मुझे रिलीवेंट लग रहा है ना वो मैं फोकस कर रहा हूँ आप लोगों के लिए। आ, ये जो है आप लोगों का बैचलर डिग्री की है।
उसके बाद सीनियर सेकेंडरी, ये देखो ये वाली सीनियर सेकेंडरी ट्वेल्थ पास आपको चाहिए, लेकिन एक इसेंशियल एक्सपीरियंस रख रहा है तो इस पर भी हम लोग ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे। जो मुझे बहुत रिलेवेंट लग रही है उसी के लिए आप लोगों को बोल रहा हूँ। एक मैंने ड्रोट्समैन सिविल की आपको ऊपर बताई है, एक ये है आप लोगों के लिए, आप लोगों का डिप्लोमा ड्रोट्समैन में होना चाहिए और यहाँ पर आप लोगों के पास टू इयर्स का ड्यूरेशन इन्होंने मांगा हुआ है डिप्लोमा का, ठीक है। और प्रैक्टिकल ट्रेनिंग छः महीने की भी रखी हुई है, आईटीआई की ऊपर है, डिप्लोमा की नीचे है। उसके बाद कोई और दिखती है मुझे रिलीवेंट, सो डेफिनेटली मैं आप लोगों को उसके बारे में अवेयर करूँगा। वीडियो थोड़ी लंबी जा रही है, रीज़न आप लोगों को पता ही है। और ये जो है एक पोस्ट है आपकी मैट्रन की, मैट्रन में ट्वेल्थ पास मांगा है, हाइट भी रखी है और आप लोगों का फिजिकल स्टैंडर्ड भी है, तो इस पर एक बार फोकस कर लेना। Physical standard, physical endurance test से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन दे रखी है। उसके बाद वार्डन, वार्डन में आप लोगों को बारहवीं पास चाहिए और नीचे जो क्राइटेरिया है आप लोगों के सामने चेस्ट हाइट का और मेडिकल स्टैंडर्ड का। उसके बाद आप लोगों का senior scientific assistant, this is मतलब अवे है आप लोगों से, आप लोग अप्लाई कर पाओगे इसके लिए। डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग आपके पास होना चाहिए और डिजायरेबल एक्सपीरियंस मांगा है, प्रैक्टिकल का कंपलसरी नहीं है, डिप्लोमा के बेस पे आप लोग अप्लाई कर पाएंगे। सात पोस्ट है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग वालों के डिप्लोमा में। तो ये थी, मैंने सारी पोस्ट का बखान आप लोगों के सामने कर दिया है। ये आप लोगों का सिलेबस है, प्लीज़ इस पर फोकस कर लेना, स्नैपशॉट ले लेना। इक्कीस तारीख से आप लोगों का जो है यहाँ पर फॉर्म चालू हो रहा है, क्या क्या चीज़ें हैं सब कुछ आप लोगों को गिवन है। सिलेबस किस पोस्ट के लिए क्या है ये आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इनकेस सिलेबस नहीं समझ आता तो एक वीडियो सिलेबस पे डेडिकेटेड हम लोग बना देंगे, सो that आप लोग जो है उसके बारे में भी अवेयर हो जाओ। सो सारी चीज़ें इन्होंने नोटिफिकेशन में दे रखी है। DSSSB का नोटिफिकेशन फुल्ली आप लोगों के लिए ब्रीफ तरीके से चीज़ें देता है, ये आप लोगों के सामने है। और ऑफिशियल साइट मैंने आपको दिखाई दी है। और वर्कशॉप अटेंडेंट और जो इंस्ट्रक्टर की वैकेंसी थी, अभी प्लीज़ हैव सम पेशेंस। 2023 में एग्ज़ाम होने की संभावना बहुत कम है, 24 में दिख रहा है कि 24 में एग्ज़ाम हो, बट आप लोग पेशेंस रखिए। जिस दिन फॉर्म और नोटिफिकेशन आया था मैंने आप लोगों को बता ही दिया था कि डी DSSSB बहुत डिले करता है अपने एग्जाम्स को करवाने में, either it is related to ITI diploma और रिलेटेड टू बीएड और एनी अदर वैकेंसीज जो इनके डिपार्टमेंट में आती है। जो भी रिलीवेंट लिंक्स है मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। थोड़ा सा वीडियो लेट आई, रीज़न हम बीआरसी के रिव्यू में लगे हुए हैं, आप लोगों ने देख ही लिया होगा, क्योंकि उन बच्चों की मदद करना ज़रूरी है, लंबे समय से वो कनेक्टेड थे। और बाकी आप लोग Telegram पे आ जाइए, कोई समस्या है तो आप मेंशन कर देना वहाँ पर। धन्यवाद।